बहू, एक कप चाय बना दो।
ठीक है माँ जी, अभी बना देती हूँ।
और बहू सुनो, आज शाम का खाना तुम्हें ही बनाना है।
पर माँ जी, शाम का खाना तो देवरानी जी बनाती हैं ना, मैं तो सुबह का बनाती हूँ।
वो बहुत देवरानी तुम्हारी और रिंकी बेटा गई है मार्केट, उन्हें शॉपिंग करनी थी।
पर मम्मी जी, वो लोग शॉपिंग करने गई हैं, कब गई? मुझे तो बताया ही नहीं उन लोगों ने। मुझे भी जाना था उन लोगों के साथ शॉपिंग करने।
अरे बहू, वो भूल गई होगी, इसलिए नहीं बताया तुझे। कोई बात नहीं, बाद में चले जाना कभी जब टाइम मिलेगा तब कर लेना शॉपिंग।
ठीक है माँ जी, लेकिन मैं तो छोटी देवरानी को और दीदी को कल ही बोली थी कि जब आप लोग शॉपिंग करने जाना तो मुझे बुलाना, मैं तो साथ में चलूँगी तुम दोनों के साथ, मुझे भी कुछ सामान लेना है। लेकिन वो लोग तो मुझे धोखा दे दी, अकेले ही अकेले चली गई दोनों। हेलो मम्मी, क्या कर रही हो तुम?
हेलो बेटा, कुछ नहीं, बैठी हूँ। क्या हुआ?
अरे मम्मी, क्या बताऊँ आपको, मैं ना घर का सारा काम करती हूँ और घर की सफाई, खाना बनाना, और देवरानी जी तो सिर्फ शाम का खाना बनाती हैं, तो भी माँ जी तो देवरानी जी को बहुत प्यार करती हैं और मुझे तो बिल्कुल प्यार नहीं करती।
लेकिन क्या हुआ बेटा, बता तो सही, क्यों ऐसे रो रही है तू?
क्या बताऊँ मम्मी, अब बचा ही क्या है। आपको पता है मम्मी, आज मेरी छोटी देवरानी जी ना और ननद जी ना दोनों गए हैं शॉपिंग करने के लिए और मुझे तो बताया भी नहीं, जबकि कल मैंने उन दोनों को बोला था कि जब जाना तो मुझे भी बोलना, लेकिन वो लोग ने तो मुझे धोखा दे दिया और शॉपिंग करने चली गई और मैं तो सारे घर का काम करती हूँ और आज तो मुझे शाम का भी सारा काम करना पड़ेगा। माँ जी ने जो बोला है मुझे मुझे लगता है कि मैं तो अब इस घर की सिर्फ नौकरानी हूँ।
अच्छा बिटिया, ये सब तेरे साथ हो रहा है इतने दिनों से और तू अब मुझे बता रही है। तू अपनी सासू माँ को जवाब क्यों नहीं देती है? उन्हें बोल दिया कर, मुझसे नहीं होता है इतना काम, मुझसे मत करवाओ। सब घर में रहते हैं इतने सारे लोग, सब करेंगे थोड़ा थोड़ा, मैं क्यों करूँ अकेले का?
मम्मी लेकिन आप जानती हो ना कि मैं किसी से बहस नहीं करती हूँ, मुझे जो बोल देता है कोई वही मैं कर लेती हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता किसी से लड़ना।
अच्छा ठीक है बेटा, मैं तो तुझे पहले ही समझाती थी कि थोड़ा सा तेज तर्रार बन, थोड़ा सा दुनियादारी समझ, लेकिन तू ही थी कि नहीं माँ, सब लोग ऐसे नहीं होते हैं। लेकिन अब मेरी बात ध्यान से सुनना। अच्छा, अपनी सास से लड़ नहीं सकती, जवाब नहीं दे सकती, तो एक काम करना, जब भी तुझे वो काम करने के लिए बोलेंगी ना तो थोड़ा सा कोई बहाना बना देना उनको कि माँ जी मैं नहीं कर पाऊंगी, मेरा ये दुख रहा है, वो दुख रहा है, ऐसे बोल देना। तो इसमें तू ज़्यादा बात भी नहीं करेगी और तेरा काम भी हो जाएगा। और हाँ, साथ में थोड़ा ना मायके जाने की धमकी भी दे देना कि मुझसे अगर सासू माँ ज़्यादा काम करवाओगी तो मैं तो चली जाऊँगी अपने मायके। अब देखो बेटा, तुम इतने सालों से ना अकेले काम कर रही हो, लेकिन अब जब तुम ऐसा बोलोगी ना कि मैं मायके चली जाऊँगी तो क्योंकि अब उन्हें ही का सारा काम करना पड़ेगा अगर तुम मायके चली जाओगी तो तो वो लोगों की अकल ना ठिकाने आ जाएगी, क्योंकि उन्हें भी पता है कि अगर तुम नहीं करोगी तो सारा काम उन्हें ही करना पड़ेगा।
मम्मी, ये सच बोल रही हो आप? ऐसा करना सही होगा क्या?
हाँ बेटा, बिल्कुल सही होगा, जो मैं बोल रही हूँ वही तुम करना।
ठीक है मम्मी, आप बोलती हो तो मैं बोल दिया करूँगी। चलो अब मैं रखती हूँ, जाके काम कर लेती हूँ थोड़ा। अब बताती हूँ मैं इन सब लोगों को, बहुत हो गई इन सब की मनमानी। मम्मी सही बोल रही है कि थोड़ा सा मुझे भी दुनिया के हिसाब से चलना चाहिए। तो अब मैं बताती हूँ इन सबको, आखिर मैं भी तो इस घर की बहू हूँ ना, मैं ही क्यों करूँ सारा घर का काम? रहते तो इतने सारे लोग हैं, सब करेंगे थोड़ा थोड़ा।
बहू, मैं तो कब से तुम्हारा वेट कर रही थी कि तुम चाय लेकर आओगी, लेकिन आठ बज गए हैं शाम के, अभी तक तुम चाय नहीं लेके आई। खाना बना लिया तुमने कि नहीं बनाया अभी?
देखो माँ जी, मैंने कोई चाय वाय नहीं बनाई, ना ही मैंने खाना बनाया है, और मैं क्यों बनाऊंगी? मैं अपने हिस्से का काम मैंने सुबह ही कर लिया था, मैं दूसरे के हिस्से का काम क्यों करूंगी? आपकी छोटी बहू की ड्यूटी है, उसको बोलिए वो करेगी, चाहे मार्केट जाए, जब मार्केट से आएगी तब बनाएगी। मैं क्यों बनाऊंगी भला दूसरे के हिस्से का काम, मैं क्यों करूं? और इतना ही आपको चाय पीने की लत है ना, तो आप जाओ ना, आप खुद ही बना लो, मेरा भी सर दुख रहा है, मुझे भी चाय पीनी है, मेरे लिए भी एक कप बना देना। देखो माँ जी, आप बहुत ज़्यादा भेदभाव करती हो मेरे और देवरानी के बीच में, आप दोनों को बराबर का दर्जा दिया करो, अगर नहीं दे सकती ना तो फिर मैं अपने मायके चली जाऊंगी।
अरे बहू, क्या हो गया तुझे? तो इतनी सी बात में तू मायके जाने की धमकी दे रही है? आज के पहले तो कभी नहीं किया तूने ऐसा। चल कोई बात नहीं, मैं ही बना देती हूँ चाय, तू पिएगी तेरे लिए भी बना दूंगी। बहू दोबारा से ऐसी बातें मत करना मायके जाने की, ठीक है?
अरे वाह, ये तो मम्मी का आइडिया तो काम कर गया। ऐसे कैसे? आज के पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ था। बढ़िया हुआ जो मैंने ऐसे जवाब दे दिया इनको। काश मम्मी की बात मैंने पहले मान लेती, मान ली होती। अरे ये क्या हो गया, देवरानी जी खाना खाने नहीं आई, क्या बात है? वैसे तो वो सबसे पहले ही आती हैं रोज। मम्मी जी, देवरानी नहीं आई खाना खाने, क्या कर रही हैं? वैसे भी शाम का खाना तो वही लगाती हैं सबके लिए।
अरे वो क्या है ना बड़ी बहू कि छोटी बहू की तबीयत खराब है, उसके सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था, इसलिए नहीं आई है वो नीचे। अब वो ऊपर भी रहती है ना तो सीढ़ियाँ भी नहीं चढ़ी जाती मुझसे कि मैं बुलाने जाऊँ उसको, और देने भी नहीं जा सकती। तो एक काम करना बहू, खाना खा के उसको दे कर आ जाना प्लेट में लगा के खाना, ठीक है?
अरे माँ जी, मैं क्यों जाऊंगी उनको देने खाना? मेरे भी पैर दुखने लगते हैं सीढ़ी चढ़ते चढ़ते, मैं नौकर थोड़ी ना हूँ।
आपको इतना देना है ना तो आप ही चले जाना उनको खाना देने, मैं तो नहीं जाने वाली। वैसे भी मेरी भी तो इतनी तबीयत खराब होती थी, मेरा भी रूम तो ऊपर ही है, लेकिन आज तक किसी ने भी मुझे नहीं दिया होगा खाना ले जाकर।
क्या हो गया बहू तुझे? क्यों इतना गुस्सा कर रही है? कोई बात नहीं, तू मत जाना, ये रिंकी बिटिया चली जाएगी, वो दे आएगी।
देखो माँ जी, आप ना बड़ी बहू और छोटी बहू में बहुत फ़र्क करती हो, दोनों को ना एक समान माना करो, भेदभाव मत किया करो, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। और हाँ, अब अगर ज़्यादा लाड प्यार दिखाया ना आप देवरानी जी को, तो मैं अपने तो मायके ही चली जाऊंगी।
चल ठीक है बहू, तू गुस्सा मत हो, मैं ही खाना दे दूंगी उसको। भाभी एक बात पूछूं आपसे?
नहीं मत पूछिए आप, मुझे पता है क्या पूछेंगी।
लेकिन भाभी आपको अचानक हो क्या गया है?
देखो छोटी ननद जी, छोटी हो तो छोटी जैसे रहो, हम सास बहू के झगड़े में बीच में मत आना, समझी ना?
ठीक है भाभी।
अरे आप तो मुझसे बात ही मत करो, कल मैंने आपको कुछ बोला भी था। आपकी तो फेवरेट भाभी छोटी भाभी है ना, तो उसी के पास रहो, मुझसे बात मत करो।
क्या हो गया भाभी को? वो ऐसे बात तो कभी नहीं करती थी, और मैं तो इतनी बड़ी बात बताने वाली थी भाभी को अभी, लेकिन भाभी तो गुस्सा करके चली गई। हम लोग तो कल डॉक्टर के पास गए थे ना, छोटी भाभी प्रेग्नेंट जो है, तो ये खुशी हम सोच रहे थे हम दोनों मिलकर देंगे भा, बड़ी भाभी को, लेकिन बड़ी भाभी तो पता नहीं क्यों गुस्सा है। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, कल सुबह तक वेट करो, कल सुबह तक तो रिपोर्ट भी आ जाएगी, तो सबको वैसे भी पता चल जाना है। कल तक इनका मूड भी ठीक हो जाएगा शायद।
Hello mummy.
हाँ बेटा बोल।
अरे मम्मी, जो आपने बताया था ना नुस्खा, वो मैंने आजमाया। वाह यार मम्मी, आपका तो तरीका बड़ा ही काम कर रहा है।
हाँ हाँ बेटा, मैंने तेरे को बताया था ना, अब तू देखना क्या क्या ये लोग करते हैं तेरे लिए। तेरी सास ननद और देवरानी ना तेरे आगे पीछे घूमेंगे, तू टेंशन मत ले।
चलो मैं रखती हूँ मम्मी, बाद में फिर फ्री होकर कॉल करूँगी।
अरे बहू, तुझसे कुछ बात करनी थी।
हाँ बोलिए माँ जी।
अरे बड़ी बहू, मैं ये सोच रही थी कि तेरा कमरा ऊपर कर देती हूँ और बहू का कमरा नीचे कर देती हूँ, छोटी बहू का। अब उसे बार बार सीढ़ियाँ चढ़ने में दिक्कत होती है, अब ऐसी हालत में बार बार सीढ़ियाँ चढ़ेगी तो थोड़ा सा रिस्की भी है।
तो क्या हुआ मम्मी जी, मैं भी तो प्रेग्नेंट थी जब मेरा बच्चा हुआ था, तो मैं भी तो सीढ़ियाँ बार बार ऊपर ही चढ़ती थी ना, तब तो मेरे बारे में किसी ने नहीं सोचा, ना ही मेरे बारे में ये सब किया था, अब क्यों? और देखिए मम्मी जी, मैं अपना रूम नहीं छोड़ने वाली हूँ नीचे वाला, मैं तो उसी में रहूँगी, मैं क्यों किसी के लिए अपना रूम छोड़ूंगी। देखिए मम्मी जी, अगर आपने मुझे ज़्यादा परेशान करने की कोशिश की ना, तो मैं तो अपने मायके ही चली जाऊँगी, क्योंकि मैं अपना रूम तो नहीं देने वाली किसी को। और हाँ, आप ही क्या करते हो, बार बार कौन सी आपकी छोटी बहू बार नीचे उतरती है, खाना पीना खाने ही तो उतरती है, तो आप ही दे आना ऊपर, ठीक है? आपके पास भी तो कोई काम धाम रहता नहीं है, वही बैठी रहती हो कहीं अपने रूम में, कभी बाहर, कभी पड़ोसों के पास, कभी सोफे में, बस यही काम तो करती हो। तो जब टाइम मिले तो आप ही दे देना, दिया करना उसको खाना। और देखो माँ जी, आप मुझे ना ज़्यादा तंग करने की कोशिश मत करना, अगर आपने मुझे ज़रा सा भी अब तंग किया ना आगे, तो मैं सचमुच आपका ये घर छोड़कर चली जाऊँगी अपने मायके।
पर बहू, तुम ये बार बार मायके जाने की बात क्यों कर रही हो? ठीक है, तुम अपना मत देना रूम।
हाँ तो अच्छी बात है ना, संभल जाइए, नहीं तो मैं अगर मायके चली गई ना तो फिर सोच लेना आप लोग, मैं सचमुच चली ही जाऊँगी मायके।
अच्छा तुम मायके चली जाओगी? चलो चलो, मैं अभी छोड़ के आता हूँ तुमको। अभी मैंने गाड़ी बाहर ही खड़ा की है तो चलो जल्दी छोड़ देता हूँ।
अरे राहुल जी आप आप कब आए? मुझे तो पता ही नहीं चला।
बस मैं अभी आया हूँ, जब तुम महान बातें कर रही थी मेरी माँ से। तुम्हें बात करने का लहजा नहीं है क्या? किसी ने कुछ सिखाया नहीं क्या तुमको? कैसे बात करते हैं बड़ों से? चलो, तुमको इतना मायके जाने का शौक है ना, मैं अभी छोड़ कर आता हूँ।
अरे नहीं नहीं बेटा, तू ऐसे मत बोल। पता नहीं उसको अभी हफ़्ते भर से किस बात का गुस्सा चढ़ा हुआ है। हर बात पर बोलती है कि मैं मायके चली जाऊँगी। लेकिन बेटा तू मत झगड़ उससे।
अरे नहीं मम्मी, मैं इसको अभी इसके मायके छोड़कर आता हूँ ना, इसको बड़ा घमंड है ना मायके जाने का, मैं ही छोड़ देता हूँ। इतना सोचने वाली क्या बात है। चलो अपना सामान पैक करो, मैं अभी छोड़ता हूँ तुमको। वैसे भी पूरा दिन तो मैं जब भी आता हूँ घर में, रूम में जाता हूँ, फ़ोन में लगी रहती है अपनी मम्मी से। तो अब ज़्यादा याद आ रही है ना इसको अपनी मम्मी की तो मम्मी के पास ही चली जाएगी, वहीं बात करेगी। फालतू में यहाँ से फ़ोन में बैलेंस भी करता है इतना, क्योंकि इसको तो यहाँ की हर एक बात बतानी पड़ती है ना मायके में, तो अब जाए।
अरे जी मुझे आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं? मुझे नहीं जाना है मायके। मैं तो मम्मी जी से बस ऐसे ही थोड़ा सा बात कर रही थी। माफ़ करिएगा मम्मी जी, मैं तो मज़ाक कर रही थी आपसे।
अच्छा मज़ाक? मुझे तो नहीं लगा कैसा मज़ाक होता है। और मम्मियों से कौन मज़ाक करता है? और वो भी इतनी बदतमीजी से कौन मज़ाक करता है? मुझे बताओ, मैंने तो कभी नहीं की तुम्हारी मम्मी से।
माफ़ कर दीजिए जी, मैं थोड़ा सा ना मम्मी की बातों पे आ गई थी अपने, इसलिए माँ जी से मैं ऐसे बात कर रही थी, लेकिन दोबारा नहीं करूँगी। प्लीज़ आप मुझे मेरे मायके मत छोड़ कर आइए, मुझे नहीं जाना है वहाँ। वैसे भी वहाँ मेरी भाभी तो बहुत ही तेज़ है, मुझे तो एक हफ्ता भी नहीं रुकने देंगी। प्लीज़ आप मुझे वहाँ मत छोड़ कर आना। मम्मी जी आप ही समझाइए ना राहुल जी को, मुझे नहीं जाना है मायके, मुझे नहीं जाना है। प्लीज़ मैं यहीं रहूँगी और आपसे कभी भी दोबारा ऐसे बात नहीं करूँगी मम्मी जी।
अरे नहीं बेटा, कहीं नहीं छोड़ेगा तुझे, तू टेंशन मत ले। राहुल बेटा, कहीं भी मत लेकर जा बहू को। बहू को अपने ससुराल में ही रहना है। कोई बात नहीं, मैं भी थोड़ा सा ज़्यादा काम करवाती थी बहू से, लेकिन अब धीरे धीरे मैं भी थोड़ा बहुत करूँगी तो बहू को ज़्यादा काम नहीं पड़ेगा। राहुल, अब दोबारा मत बोलना छोड़ने के लिए मेरी बहू को मायके, ठीक है? अरे बहू, अब उदास क्यों है? कोई नहीं छोड़ेगा तुझे तेरे मायके, मैं हूं ना, तू यहीं रहेगी। चल, दोनों लोग चलते हैं, खाना बनाते हैं मिलकर।
ठीक है माँ जी, अभी चलती हूँ। मैं तो अपनी मम्मी की बातें मानकर कितनी बड़ी गलती कर रही थी। अच्छा हुआ मुझे जल्दी समझ में आ गया, नहीं तो मैं अपनी ज़िंदगी अपने ही हाथों से बर्बाद कर देती। चलो जल्दी से मैं खाना बना लेती हूँ।
कैसा लगा आप लोगों को हमारा ये वीडियो? मैं आशा करती हूँ अच्छा लगा होगा। और अगर हमारा वीडियो ये अच्छा लगा हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।